नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हमारे देश में औद्योगिक विवादों का निपटारा औद्योगिक विवाद अधिनियम 1947 के आधार पर किया जाता है, जबकि किसी लेबर को औद्योगिक संस्थान से कोई समस्या होती है, जैसे वेतन ना देना, बिना उचित कारण के नौकरी से निकाल देना, बेवजह परेशान करना इत्यादि, तो लेबर न्याय पाने के लिए मामले को लेबर कोर्ट तक ले जाता है और न्याय पाता है। इसलिए दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे कि औद्योगिक विवाद अधिनियम के अनुसार labour kaun hota hai तथा कोई लेबर अपनी शिकायत लेबर कोर्ट में कब और कैसे दर्ज करा सकता है। ऐसी यूजफुल वीडियोज को पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले जानना जरूरी है कि labour kaun hota hai, क्योंकि एक लेबर ही लेबर कोर्ट जा सकता है। दोस्तों, भारत में औद्योगिक विवाद अधिनियम 1947 के सेक्शन 2एस में लेबर अर्थात मजदूर को परिभाषित किया गया है। इसके अनुसार मजदूर कोई भी ऐसा व्यक्ति है जो मजदूरी या वेतन के बदले किसी उद्योग में शारीरिक, अकुशल, कुशल, तकनीकी, कार्यकारी, क्लर्क या सुपरवाइजर का काम करता हो, चाहे काम की शर्तें स्पष्ट या अंतर्निहित हों, वह मजदूर होगा। दोस्तों, जब किसी लेबर अर्थात मजदूर को काम करने वाली संस्था अर्थात नियोक्ता से कोई समस्या होती है तो वह अपनी शिकायत लेबर कोर्ट में करने के लिए जाता है। परंतु भारत में औद्योगिक विवाद अधिनियम 1947 के अनुसार कोई मजदूर नियोक्ता के खिलाफ सीधे लेबर कोर्ट में केस दर्ज नहीं करा सकता है, परंतु एक मजदूर निर्धारित प्रक्रिया से लेबर कोर्ट जा सकता है। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं कि एक मजदूर अपने नियोक्ता की शिकायत कहां और कैसे दर्ज करा सकता है। तो सरकार द्वारा मजदूरों की समस्या सुनने के लिए भारत सरकार के स्तर पर रीजनल labour commissioner और राज्य सरकार के स्तर पर labour commissioner की नियुक्ति की गई है। यदि आप किसी भारत सरकार से संबंधित कंपनी में प्राइवेट या सरकारी नौकरी करते हैं तो रीजनल labour commissioner के पास, और यदि आप राज्य स्तर की किसी प्राइवेट या सरकारी संस्था में काम करते हैं तो राज्य स्तर पर कमिश्नर ऑफिस में बैठने वाले labour commissioner के पास लिखित शिकायत दर्ज करानी होती है। शिकायत दर्ज कराने के बाद कब और कैसे कार्रवाई होती है उसे भी स्टेप बाय स्टेप जान लेते हैं। जब एक लेबर अर्थात मजदूर नियोक्ता से अपनी समस्या को एक सादे पेपर पर लिखकर रीजनल labour commissioner या labour commissioner के पास ऑफिस में जमा करा देता है तो उसके 30 दिनों के अंदर labour commissioner द्वारा आपकी कंपनी और आपको एक निश्चित डेट और टाइम पर कमिश्नर ऑफिस में उपस्थित होने के लिए नोटिस जारी किया जाता है।
आप labour commissioner के ऑफिस में जाते समय आपने जो शिकायत की है उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स को प्रूफ के रूप में लेकर के जाएं। नोटिस में दी गई डेट पर labour commissioner आपकी और आपकी कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव दोनों की बात सुनेंगे और मैटर को सुलझाने का प्रयास करेंगे। अगर उन्हें लगता है कि मैटर बातचीत से नहीं सुलझने वाला है तो labour commissioner स्वयं ही मामले को लेबर कोर्ट के लिए रेफर कर देते हैं। इस प्रक्रिया में आपके लगभग छः महीने लग सकते हैं, परंतु यदि सुनवाई स्टार्ट होने की डेट से 45 दिन हो चुके हैं और आपको लगता है कि कंपनी मैटर को नहीं सुलझाना चाहती है तो आप labour commissioner से रिक्वेस्ट करके मामले को लेबर कोर्ट के लिए रिफ़र करा सकते हैं। जब आपका मामला लेबर कोर्ट में चला जाएगा उस समय दोनों पक्षों की कोर्ट में पेशी होगी। इस प्रकार आपका मामला लेबर कोर्ट में चला जाता है और उसके बाद मामले की सुनवाई लेबर कोर्ट में होती है। दोनों पक्षों को सुनने के बाद कानूनों के आधार पर लेबर कोर्ट निर्णय देती है। तो दोस्तों, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।